साथियों, कोरोना जैसे अद्रश्य और रूप बदलने वाले दुश्मन के खिलाप लड़ाई में सबसे प्रभावी हत्यार कोवीड प्रोटोकॉल है मास्क, दोगज की दूरी और बागी सारी सावधानिया उसका पालन ही है इस लड़ाई में वैक्सिन हमारे लिए सुरक्षा कबच की तरह है आज पूरे विश्व में वैक्सिन के लिए जो मांग है उसकी तुलना में उत्पादन करने वाले देश और वैक्सिन बनाने वाली कमपनिया बहुत कम है इनी इनी हैं कल्पना करिए कि अभी हमारे पास भारत में बनी वैक्सिन नहीं होती तो आज भारत जैसे विशाज देश में क्या होता आप पिछले 50-60 साल का इतिहाद देखेंगे तो पता चलेगा कि भारत को विदेशों से वैक्सिन प्राप्त करने में बसंकों लग जाते थे विदेशों में वैक्सिन का काम पूरा हो जाता था तब भी हमारे देश में वैक्सिनेशन का काम सुरू भी नहीं हो पाता था पोलियों की वैक्सिन हो स्मॉल पॉक्स जहां गाउं में हम उसको चेचक कहते हैं चेचक की वैक्सिन हो है हैपिटाइटिस B की वैक्सिन हो इनके लिए देश वास्यों ने दसकों तक इंतजार किया था जब 2014 में देश वास्यों ने हमें सेवा का उसर दिया तो भारत में वैक्सिनेशन का कवरेश सिर्फ साथ परसंड के आस्पात था साथ प्रतिशत के आस्पात था और हमारी दृष्टी में यह बहुत चिंता की बात थी है जिस रप्तार से भारत का टिकाकरण कारकम चल रहा था उस रप्तार से देश को शत प्रतिशत टिकाकरण कवरेश का लक्सा हासिल करने में करीब करीब चालीच साल लग जाते हैं हमने इस समस्या के समाधान के लिए मिशन इंद्रधनुष को लॉंच किया है हमने क्या कि मिशन इंद्रधनुष के मांतम से युद्धस्तर पर वैक्षिनेशन किया जाएगा और देश में जिसको भी वैक्षिनेशन की जरूत है उसे वैक्षिने देने का प्रयास होगा हमने मिशन मोड में काम किया और सिर्फ पांच-छे साल में ही वैक्षिनेशन कवरेज 60 प्रतिसत से बढ़कर 90 प्रतिसत से भी जादा हो गई 60 से 90 यानि हमने वेक्सिनेशन की स्पीड भी बढ़ाई और दायरा भी बढ़ाया हमने बच्चों को कई जान लेनवा बिमारियों से बचाने के लिए कई नए टीकों का भी भारत के टिका करन व्यान का इससा बना दिया हमने इसलिए किया क्योंकि हमें हमारे दरेश के बच्चों की चिन्ता थी गरीब की चिंता थी, गरीब के उन बच्चों की चिंता थी, जिने कभी टीका लखी नहीं पाता था। गिरने लगी कि अब भारत कैसे इतनी बड़ी आबादी को बचा पाएगा। लेकिन साथियों जब नियत साफ होती हैं, निती स्पस्ट होती हैं, निरंतर परिश्रम होता है, तो नतीजे भी मिलते हैं। हर आशंका को दरकिनार करके भारत ने एक साल के भीतर ही एक नहीं, बलकि दो मेड इन इंडिया वैक्सिन लाउंच कर दी। हमारे देश ने, देश के वैज्यानिकों ने ये दिखा दिया कि भारत बड़े बड़े देशों से पीछे नहीं है। आज जब मैं आप से बात कर रहा हूं, तो देश में तेईस करोड से ज़्यादा वैक्सिन की डोच दी जा चुकी हैं। तेईस करोड साथियों हमारे यहां कहा जाता है विश्वासे न सिद्धी ही। हमारे प्रयासों में हमें सफलता तब मिलती हैं जब हमें स्वयम पर विश्वास होता है। हमें पुरा विश्वास था कि हमारे विज्ञानिक बहुती कम समय में वैक्सिन बनाने में सफलता हासिल कर लेंगे। इसी विश्वास के चलते जब हमारे वैक्जानिक अपना रिसर्च वर्क करी रहे थे तबी हमने लॉजिस्ट्रिक्स और दूसरी तैयारिया शुरू कर दी थी। आप सब भली भाती जानते हैं कि पिछले साल याने एक साल पहले पिछले साल अप्रिल में जब कोरोना के कुछी हजार केस थे उसी समय वैक्सिन टास्क फोर्स का गठन कर दिया गया था। भारत में भारत के लिए वैक्सिन बनाने वाली कंपनियों को सरकार ने हर तरह से सपूर्ड किया। वैक्सिन निर्माताओं को क्लीनिकल ट्राइल में मदद की गई रिसर्ट और डेवलप्मेंट के लिए जरूरी फंड दिया गया। हर स्तर पर सरकार उनके साथ कंदे से कंधा मिलाकत चली। आत्म निर्भर भारत पैकेज के तहट मिशन कोविड सुरक्षा के माद्यम से भी उन्हें हजारों करोड रुप्य उपलब्द कराए गए। पिछले काफी समय से देश लगातार जो प्रयास और परिशम कर रहा है उससे आने वाले दिनों में वैक्सिन की सप्लाई और भी जादा बढ़ने वाली हैं। आज देश में साथ कंपनियां विभिन्न प्रकार की वैक्सिन का प्रोडॉक्षन कर रही हैं। तीन और वैक्सिन का ट्रैल भी एडवांस टेज पर चल रहा है। वैक्सिन की उपलब्दता बढ़ाने के लिए दूसरे देशों की कंपनियों से भी वैक्सिन खरेद्य की प्रक्रिया को तेज किया गया है। इधर हाल के दिनों में कुछ एक्सपर्स द्वारा हमारे बच्चों को लेकर भी चिंता जताई गई हैं। इस दिशा में भी दो वैक्सिन का ट्रायल तेजी से चल रहा है। इसके अलावा अभी देश में एक नेजल वैक्सिन नेजल वैक्सिन पर भी रिसर्च जारी है। इसे सिरीन से न देकर नाक में स्प्रे किया जाएगा। देश को अगर निकट भविश में इस वैक्सिन पर सफलता मिलती है तो इससे भारत के वैक्सिन अभ्यान में और जादा तेजी आएगी। साथियों इतने कम समय में वैक्सिन बनाना अपने आप में पूरी मानवता के लिए बहुत बड़ी उपलब्दी है। लेकिन इसकी अपनी सिमाय भी है। वैक्सिन बनने के बाद भी दुनिया के बहुत कम देशों में वैक्सिनेशन प्रारम हुआ। और जादा तर सम्रुद्ध देशों में ही शुरू हुआ। WHO ने वैक्सिनेशन को लेकर गाइडलेंज दी। वैज्यानिकों के वैज्यानिकों ने वैक्सिनेशन की रुप्रेखा रखी। और भारत ने भी जो अन्य देशों की बेस्ट प्राक्रिसिस थी। विश्व स्वास्त संगर्षन डब्ली ओचों के मानक थे। उसी आधार पर चरण बद्ध तरीके से वैक्सिनेशन करना तहे किया। केंद्र सरकार ने मुख्यमंत्रियों के साथ हुई अनेकों बैठकों से जो सुझाओं मिले। उसका भी पुरा ध्यान रखा। इसके बाद ही यह तै हुआ कि जिने कोरोना से जादा खत्रा है उन्हें प्रात्विक्ता दी जाएगी। इसलिए ही हेल्थ वर्कर्स, फ्रंट लाइन वर्कर्स, साथ वर्ष की आयू से जादा के नागरीक, बीमारियों से ग्रत्रीत, पैतालिस वर्ष से जादा आयू के नागरीक, इन समी को वैक्सिन पहले लगनी शुरू हुए। आप कलपना कर सकते हैं कि अगर कोरोना की दूसरी वेव से पहले हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स को वैक्सिन नहीं लगी होती, तो क्या होता? सोचिये, हमारे डॉक्टर, नर्सिंग स्टाप को वैक्सिन ना लगी, तो क्या होता? अस्पतालों में सफाई करने वाले हमारे भाई बहनों को, एंबुलन्स के हमारे ड्राइवर्स भाई बहनों को वैक्सिन ना लगी होती, तो क्या होता? जादा से जादा हेल्थ वर्कर्स को वैक्सिनेशन होने की बज़त से ही वो निश्चिन्थ होकर दूसरों की सेवा में लग पाएं, लाखों देश वाक्षों का जीवन बचा पाएं लेकिन देश में कम होते कोरोना के मामलों के बीच, केंद्र सरकार के सामने अलग अलग सुझाओ भी आने लगे, बिन बिन मांगे होने लगी, पूछा जाने लगा, सब कुछ भारत सरकारी क्यों तै कर रही है, राज्य सरकारों को छूट क्यों नहीं दी जा रही है, राज्य सरकारों को लॉकडाउन की छूट क्यों नहीं मिल रही है, बन साइज दस नौट फिट आल जैसी बाते भी कही गई दलिल ये दी गई कि सम्विधान में चुकी हिल्थ आरोग्य प्रमुक रूप से राज्य का विशय हैं इसलिए अच्छा है कि सब राज्य ही करें इसलिए इस दिशा में एक सुरुवात की गई भारत सरकार ने एक ब्रहत गाइडलाइन बनाकर राज्यों को दी ताकि राज्य अपनी आवश्यक्ता और सुविधा के अनुसार काम कर सके स्थानिय स्थर पर कोरोना करिफ्यू लगाना हो माइक्रो कंटेन्मेंट जोन बनाना हो इलाज से जुड़ी व्यवस्ताएं हो भारत सरकार ने राज्यों की इन मांगों को स्विकार किया साथियों इस साल सोला जन्वरी से शुरू होकर अप्रिल महिने के अंत तक भारत का वैक्सिनेशन कारक्रम मुख्य तह केंद्र सरकार की देख रख में ही चला सभी को मुप्त वैक्सिन लगाने के मार्क पर देश आगे बढ़ रहा था देश के नागरिक भी अनुर्शासन का पालन करते विए अपनी बारी आने पर वैक्सिन लगवा रहे थे इस बीच कई राज्य सरकारों ने भी कहा कि वैक्सिन का काम डीसेंट्रलाइज किया जाए और राज्यों पर छोड़ दिया जाएं तरह तरह के स्वरूठे जैसे कि वैक्सिनेशन के लिए एज ग्रूप क्यों बनाए गए दूसरी तरफ किसे ने कहा कि उम्र की सीमा आखिर केंदर सरकार ही क्यों तै करें कुछ आवाजे तो ऐसी भी उठी कि बुजुर्गों का वै पहले क्यों हो रहा है बाती भांती के दबाव भी बनाए गए देश के मिडिया में मिडिया के एक वर्ग ने इसे केंपेंड के रुप में भी चलाया साथ यो काफी चिंतन मनन के बात इस बात पर सहनती बनी कि राज्य सरकारें अपनी तरब से भी प्रयास करना चाहती है तो भारत सरकार को क्यों इतराज हो और भारत सरकार इतराज क्यों करें राज्यों की इस मांग को देखते हुए उनके आग्रव को ध्यान में रखते हुए 16 जनवरी से जो विवस्ता चली आ रही थी उसमें प्रोग के तोर पर एक बढ़लाव किया गया हमने सोचा कि राज्य ये मांग कर रहे हैं उनका उत्सा है तो चलो भाई 25 प्रतिशत का काम उन्हीं को सुपरुत कर दिया जाए उन्हीं को दे दिया जाए स्वाबावी कि है एक मबई से राज्यों को 25 प्रतिशत काम उनके हवाले कर दिया गया उसे पुरा करने के लिए उन्होंने अपने अपने तरीके से प्रयास भी किये इतने बड़े काम में किस तरह की कठिनाईयां आती हैं यह भी उनके धन में आने लगा उनको पता चला पूरी दुनिया में वैक्सिन की क्या सिती है इसकी सच्चाई से भी राज्य परिचीद हुए और हमने देखा एक तरफ मई में सेकंड वेव दूसरी तरफ वैक्सिन के लिए लोगों का बढ़ता रुजान और तीसरी तरफ राज्य सरकारों की कठिनाईयां मई में दो सब्ता बित्ते बित्ते कुछ राज्य खुले मन से ये कहने लगे कि पहले वाली व्यवस्ता ही अच्छी थी धीरे धीरे इसमें कई राज्य सरकारें जूडती चली गई वैक्सिन का काम राज्यों पर छोड़ा जाए जो इसकी वकालत कर रहे थे उनके विचार भी बदलने लगे एक अच्छी बात रही कि समय रहते राज्य पुनर विचार की मांग के साथ फिरा गए आए राज्यों की इस मांग पर हमने भी सोचा कि देश वाश्यों को तकलीफ ना हो सुचारू रूप से उनका वैक्सिनेशन हो इसके लिए एक मै के पहले वाली याने एक मै के पहले सोला जन्वरी से अप्रिल अंतर तक जो व्यवस्ता थी पहले वाली पुरानी व्यवस्ता को फिर से खुल लागू किया जाए साथ योग आज ये निर्ण लिया गया है कि राज्यों के पास वैक्सिनेशन से जुड़ा जो पचीस प्रतिशत काम था आएगी ये व्यवस्ता आने वाले दो सप्ता में लागू की जाएगी इन दो सप्ता में केंद्रव और राज्य सरकारे मिलकर नई गैड्लेंज के अनुसार आवश्यक तैयारी कर लेगी संयोग है कि दो सप्ता बात 21 जून को ही अंतराश्य योग दिवस भी हैं 21 जून सुमवार से देश के हर राज में 18 वर्षे उपर की उम्र के सभी नागरिकों के लिए भारत सरकार राज्यों को मुप्त वैक्सिन मुहया कराएगी वैक्सिन निर्माताओं से कुल वैक्सिन उत्पादन का 75 प्रतिशत हिस्सा भारत सरकार खुद ही खरिद कर राज्य सरकारों को मुप्त देगी यानि देश की किसी भी लाज्य सरकार को वैक्सिन पर कुछ भी खर्च नहीं करना होगा अब तक देश के करोडों लोगों को मुप्त वैक्सिन मिली हैं अब 18 वर्ष की आउ के लोग भी इसमें जुड़ जाएंगे सभी देश वाच्चों के लिए भारत सरकार ही मुप्त वैक्सिन उपलब्द करवाएगी गरीब हो निम्न मद्यमबर्ग हो मद्यमबर्ग हो या फिर उच्चवर्ग भारत सरकार की अभ्यान में मुप्त वैक्सिन ही लगाई जाएगी हाँ जो व्यक्ति मुप्त में वैक्सिन नहीं लगवाना चाहते हैं प्राइवेट अस्पताल में वैक्सिन लगवाना चाहते हैं उनका भी ध्यान रखा गया है देश में बन रही वैक्सिन में से 25 प्रतीशत प्राइवेट सेक्टर के अस्पताल सीधे ले पाएं ये व्यवस्ता जारी रहेगी प्राइवेट अस्पताल वैक्सिन की निर्धारित कीमत के उप्राइट एक डोज पर अधिक्तम एक सो पचास रुप्य ही सर्विस चार्ज ले सकेंगे इस्टी निगरानी करने का काम राज्य सरकारों के पास ही रहेगा साथियों हमारे सास्त्रों में कहा गया है प्राइवे आपदमना व्यथते कदाचित उद्योगम अनू इच्छती चा प्रमत्त अर्थात विजेता आपदा आने पर उससे परेशान होकर हार नहीं मानते बल्कि उद्यम करते हैं परिश्रम करते हैं और परिश्थिती पर जीत हांसिल करते हैं कोरोना से लड़ाई में 130 करोड से अधिक भारतियों ने अभी तक की यात्रा आपसी सहयोग दिन रात महनत करके ताई की है आगे भी हमारा रास्ता हमारे स्वरम और सहयोग से ही मजबुत होगा हम वैक्सिन प्राप्त करने की गती भी बढ़ाएंगे और वैक्सिनेशन अभ्यान को भी और गती देंगे हमें याद रखना है कि भारत में वैक्सिनेशन की रप्तार आज भी दुनिया में बहुत तेज हैं अनेग विक्षित देशों से भी तेज हैं हमने जो टेक्नलोजी प्लेट्फरम बनाया है कोविन उसकी भी पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है अनेग देशों ने भारत के इस प्लेट्फरम को इस्तिमाल करने में रुची भी दिखाई है हम सब देख रहे हैं कि वैक्सिन की एक एक डोश कितनी महत्वपूर है हर डोश से एक जिन्दगी जुड़ी हुई है केंद्र सरकार ने ये व्यवस्था भी बनाई है कि हर राज को कुछ सब्ता पहले ही बता दिया जाएगा कि उसे कब कितनी डोश मिलने वाली है मानवता के इस पवित्र कार्य में वाद विवाग और राजनितिक छीटा कसी से ऐसी बातों को कोई भी अच्छा नहीं मानता है वैक्सिन की उपलब्दता के अनुसार पूरे अनुसासन के साथ वैक्सिन लबती रहे देश के हर नागरी तक हम पहुँच सके ये हर सरकार हर जन प्रतिनी दी हर प्रसासन की सामुहिक जिम्मेदारी है प्रिय देश वाचियों टीका करण के अलावा आज एक और बड़े फैसले में उस फैसले से मैं आपको अव्व्यत कराना चाहता हुँ पिछले वर्ष जब कोरोना के कारण लोकडाउन लगाना पड़ा था तो प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना के तहर आठ महिने तक असी करोड से अधिक देश वाचियों को मुप्त राशन की ववस्ता हमारे देश ने की थी इस वर्ष भी दूसरी वेव के कारण मैं और जून के लिए भी इस योजना का विस्तार किया गया था आज सरकार ने फैसला दिया है कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना को अब दिपावली तक आगे बढ़ाये जाएगा महामारी के इस समय में सरकार गरीब की हर जरुरत के साथ उसका साथ ही बनकर खड़ी है यानि नवंबर तक असी करोड से अधिक देशवासियों को हर महिने पाए मात्रा में मुप्त अनाज उपलब्दक होगा इस प्रयास का मक्सद यही है कि मेरे किसी भी गरीब भाई बेहन को उसके परिवार को भूखा सोना न पड़े साथियों देश में हो रहे इन प्रयासों के बीश कई छेत्रों से वैक्सिन को लेकर भ्रम और अफ्वाओं की जानकारी चिंता बढ़ाती है यह चिंता भी मैं आपके सामने व्यक्त करदा चाहता हूँ जब से भारत में वैसिन पर काम शुरू हुआ तब ही से कुछ लोगों द्वारा ऐसी बाते कही गई जिससे आम लोगों के मन में शंका पैदा हो कोशिच यह भी हुई कि भारत के वैक्सिन निर्मारताओं का होसला पस्थ पढ़ जाए और उनके सामने अनेक प्रकार की बाधाएं आये जब भारत की वैक्सिन आई तो अनेक माध्यमों से शंका आशंका को और बढ़ाया गया वैक्सिन न लगवाने के लिए भांती भांती के तर्क प्रकारित किये गए इन्हें भी देश देख रहा है जो लोग वैक्सिन को लेकर आशंका पैदा कर रहे हैं अफ़ाएं फैला रहे हैं वो भोले भाले भाई बहनों के जीवन के साथ बहुत बड़ा खिलवार कर रहे हैं ऐसी अफ़ाओं से सतर्क रहने की जरूरत है मैं भी आप सबसे समाज के प्रबुद्ध लोगों से युवाओं से अनुरोत तरता हूं कि आप भी वैक्सिन को लेकर जागरुकता बढ़ाने में सहयोग करें अभी कई जगों पर कोरोना कर्फू में धिल दी जा रही हैं लेकिन इसका मटलब ये नहीं कि हमारे बीच से कोरोना चला गया है हमें सावधान भी रहना है और कोरोना से बचाव के नियमों का भी सक्ति से पानन करते रहना है मुझे पूरा विश्वास है हम सब कोरोना से इस जंग में जीतेंगे भारत कोरोना से जीतेगा इनी सुपकामराओं के साथ आप सभी देश्वासियों कहां बहुत बहुत धन्यवाद